इन सभी टैंक्स में और छोटे टैंक्स में जितना भी गोरामी, आपका widow, red lily, dwarf gourami, rosy barb, tiger barb, जो भी हम लोगों का बच्चा पैदा हुआ था सब आज वो वाला टैंक में छोड़ेंगे। कौन सा टैंक में छोड़ेंगे वो तो आप लोगों को पहले भी वीडियो दे चुका हूँ, अभी फिर से आप लोग देख पाएंगे कौन सा टैंक में छोड़ेंगे। उससे पहले क्यों ना इंट्रो शुरू कर लिया जाए। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रामपारी, AYUSH FISHERY में आप लोगों का फिर से स्वागत है। आज सब बच्चा मछली उठा के एक जगह पे स्वाहा कर देंगे, तो कहां पे छोड़ेंगे चलिए देखते हैं।
दोस्तों जिस टैंक में हम लोग बच्चा प्रोडक्शन करते हैं, देखिए वो तीनों टैंक आप लोगों को दिख रहा है, ठीक है। ये तीनों टैंक में से जैसे हम लोग पार्टीशन लगा के उसमें झांझी दे के, झांझी किसी भी चीज का बना सकते हैं जिसमें एक वो लोग चिपका के रखता है, बस आपको दिमाग लगा के बनाना होगा कि किस चीज का बनाएंगे। जैसे हम लोग जो पहले हम लोग लाइलॉन जो वायर यूज करते थे, अभी हम लोग क्या किया कि सेटिंग नेट जो खराब हो जाता है उसको झांझी के जैसे यूज कर रहे हैं। इसको उठाने के बाद भी हम लोगों का काम रहता है। जैसे झांझी को हम लोग ऐसे ठीक से उसको झाड़ के, झाड़ के मतलब उसको हिंदी में क्या बोलते हैं पता नहीं, झाड़ के उसके बाद उसको जो बोरी में भरा जा रहा है, इसके बाद इसको पोटेशियम परमैंगनेट के सॉल्यूशन से धोया जाएगा ताकि इसमें बैक्टीरिया ना जन्म ले सके। जो भी नेट लगा हुआ है आप लोग देख रहे हैं, जो भी यहाँ पे ईंटा है, ईंटा में भी पोटेशियम परमैंगनेट लगाया जाता है, मतलब उसमें से धो दिया जाता है ताकि बैक्टीरिया ना पैदा हो सके, क्योंकि बैक्टीरिया अंडे को खराब करता है। तो अभी देखिए इन दोनों टैंक में से टाइगर बार्ब का बच्चा था, ठीक है, उसमें भी दूसरा टाइप का झांझी दे दिया गया है, जैसा गोल्ड Fish के लिए हम लोग यूज करते हैं। यही झांझी पहले तक चलता था, मगर अभी अपडेट का जमाना है, कुछ भी आप दे सकते हैं। तो उसके बाद अभी बच्चा दिखा देता हूँ आप लोगों को। इसमें रेड और येलो है, रेड और येलो सबसे अच्छा दिखाई देता है। देखिए फोकस होने के बाद आप लोगों को अच्छे से दिखाई देगा। देखिए बहुत छोटा-छोटा जमा हुआ है, तो रेड और येलो बच्चा सबसे ज्यादा दिखाई देता है, दूसरा मछली का बच्चा उतना ज्यादा दिखाई नहीं देता है। अभी नेटिंग हो रहा है, देखिए तीन नेट लगा के। पहले हम लोग कैसे करते थे, एक एक नेट दोनों आदमी उठा, मतलब इधर से उधर लेके जाओ, उधर से इधर लेके जाओ, ऐसे पांच से छह बार करने से पूरा मछली उठता था, तब भी रह जाता था। अभी तीन नेट एक साथ ला रहे हैं तो काम, काम भी ज्यादा हो रहा है और टाइम भी कम लग रहा है। दो, दो बार एक पॉन्ड, एक टैंक में हम लोग नेटिंग करते हैं, ठीक है, उसमें से सब बच्चा उठ जाता है। ऐसा नहीं है कि सब उठ जाता है, एक दो पीस रह भी जाता है, मगर वो उठाने का टाइम नहीं है। देखिए बच्चा दिख रहा है आप लोगों को शायद, जो जीरे के दाने जितना छोटा बच्चा है, ठीक है। ये जो धूल लग रहा है ना आप लोगों को, ये धूल नहीं है, ये बच्चा एक साथ जमा हुआ है। इसको फैला देंगे तो आप लोगों को पता चलेगा। अभी देखिए बच्चा, ये रेड और आपका येलो है, ठीक है। दूसरे टैंक में पर्पल और आपका ग्रीन है, तीसरे टैंक में आपका ब्लैक और ब्लू है। ब्लैक और ब्लू तो पानी में दिखाई ही नहीं देता है, और पर्पल और ग्रीन थोड़ा बहुत दिखाई देता है, मगर रेड और येलो सबसे अच्छा दिखाई देता है, जितना भी छोटा क्यों ना हो। जिस दिन पैदा होता है उस दिन ही हम लोग अगर अच्छे से देखेंगे तो अच्छे से दिखाई देगा। ये तो अभी चार दिन का हो चुका है बच्चा, चार दिन इसका ए, एज है, मतलब बच्चा हैच होने के बाद से चार दिन का एज है। देखिए फिर से नेटिंग हो रहा है, वो तो आप लोगों को दिखाया नहीं क्योंकि बार बार कैसे दिखाएंगे। तो अभी नेक्स्ट टैंक में पर्पल और ग्रीन, देखिए पहले दो नेट से उठाया जा रहा है क्योंकि बच्चा इसमें बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन होता है, तो एक साथ तीनों नेट फर्स्ट टाइम उठाएंगे तो ये जो बकेट में हम लोग रखेंगे तो गब के मर जाएगा। गब गब के मतलब क्या होता है, विडो का बच्चे को ऑक्सीजन ज़्यादा लगता है। इतना छोटा सा जगह में इतना ज़्यादा क्वांटिटी लेंगे तो ये दो मिनट के बाद पूरा मर जाएगा, आपको समझ में नहीं आएगा, मगर वो बड़ा नहीं होगा, तब आपको समझ में आएगा। ठीक है, कुछ कुछ मछली है जिसको ऑक्सीजन ज़्यादा ज़रूरत नहीं होता है, कुछ कुछ मछली है जिसको ऑक्सीजन बहुत जल्दी ज़रूरत होता है। तो अभी देखिए पीछे से ली, ली जाया जा रहा है, ये हमारा टैंक का पीछे का पोर्शन है, वहाँ पे भी रोड है दो, तो ले जाया जा रहा है। अभी इसको सीजनिंग करके छोड़ा जाएगा। सीजनिंग करने का भी एक तरीका होता है, पानी में डाल के उसमें थोड़ा-थोड़ा पानी भर के, ये तो सब आप लोग देख चुके हैं, आप लोग जानते भी हैं, ये ज़्यादा दिखाने का ज़रूरत नहीं है, मगर इसको ज़्यादा देर तक ऐसे बकेट में रख भी नहीं पाएंगे, ये भी एक बात है। जैसे मानिए कि गुरामी का बच्चा होगा तो आप करीबन 10 से 15 मिनट इस बकेट में रखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि ये हवा से ऑक्सीजन लेता है। मगर विडो का बच्चा हार्डली आप एक मिनट बकेट में रख सकते हैं, इतना ज़्यादा क्वांटिटी का बच्चा हार्डली एक मिनट, तब भी मरने का चांसेस रहता है, क्योंकि विडो, रोजी, टाइगर, इन सबको ऑक्सीजन ज़्यादा ज़रूरत होता है। ठीक है, तो ऐसे ही लेबर देखिए पानी इधर से डाल क्यों रहा है, क्योंकि उसमें ऑक्सीजन जनरेट हो सके, पानी फेंक फेंक के देने से ऑक्सीजन जनरेट होता है। देखिए बकेट को भी घुमा रहा है ताकि मछली बीच में घूमे, ऑक्सीजन का दिक्कत उन लोगों को ना हो। तो अभी बहुत सुबह सुबह ये काम किया जा रहा है, अभी सूरज भी अच्छे से उठा नहीं, करीबन मानिए कि छः के आसपास बजा हुआ है। पिताजी भेरी में गए हैं, वहाँ से मछली लाने, वहाँ पे जो मछली छोड़ा गया था, मतलब हर हफ्ते तो कुछ ना कुछ कोई ना कोई पॉन्ड में नेटिंग होता है, तो आज लाने गया है कोई कप और विडो। ठीक है, तो उसके बाद फिर टाइगर में नेटिंग होगा। टाइगर इतना ट्रांसपेरेंट का मतलब ट्रांसपेरेंट कलर का होता है ना, तो आप लोगों को वैसे तो दिखाने से आप लोगों को समझ में नहीं आएगा, मगर उसको अगर मानिए कि बहुत ध्यान से देखिएगा तो समझ में आएगा, वो भी आप लोगों को दिखा देंगे। ये छोटा वाला जो जगह है इसमें ग्रीन टाइगर बैठाया गया था, क्योंकि ग्रीन टाइगर का बॉर्डर हमारे पास कम था तो ज़्यादा बड़ा जगह देने का ज़रूरत नहीं है। तो अभी देखिए उसमें जो बकेट में उसमें डाला गया है उसमें हाथ घुसा के दिखाएगा, तभी आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। नहीं तो आप लोगों को देखिए धूल लग रहा है, अच्छे से उसका हाथ का साइड में देखिए छोटा-छोटा लंबा-लंबा जो दिख रहा है वो टाइगर बार्ब का बच्चा है। एकदम ट्रांसपेरेंट कलर का टाइगर बार्ब रोजी दोनों का ही होता है, इसलिए रोजी का दिखाया नहीं, टाइगर का ही दिखा दिया। अभी पिताजी भेरी से आ गया है, करीबन सुबह के सात के आसपास बजा हुआ है। ये वीडियो भी आप लोगों को दिखा रहा हूँ क्योंकि आप लोगों को अच्छा लगेगा, क्योंकि भेरी से हम लोग देखिए कितना पैकेट लाते हैं, चौदह पैकेट लाते हैं एक बैग में। छोटा वाला बैग में दो और तीन बैग लगा हुआ है, दो तरफ दो बैग, ऊपर के तरफ एक बैग और एक छोटा बैग। एक बैग में चार पैकेट रहता है, ठीक है। जितना ज़्यादा हो सके लाने का कोशिश करते हैं, क्योंकि भेरी हमारे घर से करीबन बारह किलोमीटर दूर है, तो कॉस्टिंग भी आना चाहिए। पिताजी एक तरफ देखिए विडो लेके चला गया, मैं एक तरफ कोई काप लेके चला गया। बहुत एक्चुअली ऑक्सीजन बहुत कम रहता है इसमें और आपका मछली का क्वांटिटी बहुत ज़्यादा रहता है, क्योंकि जितना ज़्यादा हो सके लाने का कोशिश करते हैं हम लोग। कॉस्टिंग भी तो आना चाहिए ना, मार्केट में कंपटीशन भी बहुत है। तो अभी विडो छोड़ा जा रहा है। ये विडो जो है ये पहला वैशाख का है, मतलब मानिए कि चौदह या पंद्रह अप्रैल हमारा बंगाली न्यू ईयर जिस दिन हुआ था उस दिन ये बच्चा छोड़ा गया था। उसका वीडियो शायद दिखाया था आप लोगों को कि नहीं पता नहीं, उसका नेक्स्ट लॉट वाला दिखाया था, ये वाला लॉट दिखाया नहीं। उसके बाद से वीडियो बनाना चालू किया तो चार चार पैकेट करके वीडियो एक एक टैंक में छोड़ा जा रहा है, ठीक है। एक एक पैकेट में 500 पीस करके है, एक टैंक में 2000 पीस छोड़ा गया। इस टैंक में 2000 पीस छोड़ा गया, दूसरे और एक टैंक में 2000 पीस छोड़ा गया और घर पे लाके, घर पे ले जाके 1000 पीस छोड़ा गया है। मैं जो वॉइस ओवर दे रहा हूँ उसको एडिट नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मतलब रोजाना वीडियो छोड़ना पड़ता है तो इतना एडिट करने का टाइम नहीं मिलता है। आप लोगों को समझाना मेरा जिम्मेदारी है, मुझे जितना लगता है आप लोग समझ भी रहे हैं और अच्छे से समझ भी रहे हैं। जितना भी मेरा प्रॉब्लम हो रहा है आप लोग एडजस्ट कर ले रहे हैं, इतना ही मेरे लिए काफ़ी है। तो अभी देखिए मैं कोई कप छोड़ रहा हूँ, कोई कप थोड़ा मीडियम छोटा सभी साइज का है, इसमें जापानीज कोई भी है और लोकल कोई भी है। कोई कप भी कैसे छोड़ रहा हूँ आप लोग थोड़ा ध्यान से देखिएगा, बहुत आहिस्ता से छोड़ रहा हूँ, क्योंकि कोई कप को ऊपर से जैसे विडो को ऊपर से फेंक दिया कुछ नहीं होगा, ठीक है। कोई कप को अगर वैसे वैसे फेंकेंगे तो कोई कप जंप करने लगेगा, मतलब आधा घंटा बाद देखेंगे आधे से ज़्यादा नीचे पड़ा हुआ है, इधर उधर पड़ा हुआ है।
ठीक है। तो अभी जो कोई कप छोड़ रहे हैं, देखिए नेट में कुछ अटक गया है, देखिए, ठीक है। नेट को मैंने टैंक के अंदर रख दिया, क्योंकि नेट में से कभी-कभी जो अटक जाता है, मैंने एक फार्मर को देखा है वो हाथ से खींच के निकलता है, तो उसमें क्या होता है कोई कप का ऊपर का डोर्सल फिन टूट जाता है। तो मैंने टैंक में रख दिया तो नेट से वो लोग आराम से निकल जाता है, कोई दिक्कत नहीं होता है। इस बार भी देखिएगा नेट में देखिए कितना ज़्यादा फंसा हुआ है, वो सब मछली का डोर्सल फिन अटक गया है नेट में। तो पानी में वो डाल के थोड़ा देर रखने से वो लोग आराम से निकल के जा सकता है, मगर उसको कोई खींच के निकलने का कोशिश मत करना, उसका डोर्सल फिन टूट जाता है और फंगस लग जाता है उस जगह पे, फिर वो फंगस ले जाके दूसरे को पकड़ता है, ऐसा होके ही मछली मरता है। कुछ कुछ छोटा छोटा बारीक चीज ध्यान में रखना चाहिए। कभी कभी ऐसा होता है कि फार्मर लोग, सेलर लोग, ये लोग छोटा छोटा गलती कर लेते हैं, उसके वजह से सभी मछली डैमेज हो जाता है। तो इसमें से वो भी आता है क्या आपका कोई कब आप शायद नेटिंग में अटक गया तो उसको हाथ से खींच के उठाया, फिर फंगस पकड़ा, फिर सबको फंगस पकड़ के ऐसे मरने लगा, ठीक है। ये चीज़ हमेशा ध्यान दीजिएगा। तो देखिए अभी एक टैंक में विडो रखा हुआ है, आप लोग देख रहे हैं हर एक कलर का विडो है, और ये वाला दूसरे टैंक का विडो है। दूसरे टैंक एक्चुअली छोटा है इसलिए आप लोगों को ज़्यादा लग रहा है, मगर दोनों टैंक में सेम ही अप्रॉक्स क्वांटिटी डाला गया है। गिन के तो डाला नहीं है, ऐसे ही पॉन्ड में बस विडो उठा के लेके चला आता है, ठीक है। और विडो ये बहुत कम दिखने से भी वो क्वांटिटी बहुत हो जाता है। हमारा देखिए ब्लू विडो भी आया है, हम लोग प्रोडक्शन में ब्लू विडो बहुत करते हैं क्योंकि ब्लू विडो मार्केट में हर वक्त मिलता नहीं है, रेट भी ज़्यादा है, तो इसलिए करते। अभी दो पैकेट ले जाके हमारे घर पे छोड़ा जाएगा, क्योंकि वो दो दिन के बाद जाएगा। बाकी मछलियों को चार से पाँच दिन हम लोग सीजनिंग करते। आप लोग जब तक ये वीडियो देखेंगे तब तक सेल हो चुका होगा, क्योंकि मैं जो वॉइस ओवर दे रहा हूँ जिस दिन, इस दिन तक सब सेल हो गया है, कुछ ही सफ़ेद कलर पड़ा हुआ है, ठीक है। क्योंकि ये वीडियो काफ़ी दिन पहले उठाया गया था, करीबन एक से डेढ़ हफ्ते पहले उठाया गया था ये वीडियो, छोड़ने का टाइम नहीं मिला, थोड़ा प्रॉब्लम में भी था, वो ज्योति का एक्सीडेंट हुआ था, मैंने बोला भी था एक वीडियो में, शॉर्ट्स में। शॉर्ट्स जिन लोगों ने नहीं देखा मेरा सब शॉर्ट्स भी फॉलो करो, आगे से बहुत सारा वहाँ पे भी इंफॉर्मेशन आने लगेगा। तो देखिए दोनों विडो का पैकेट ही छोड़ा गया है, हर एक कलर का विडो है। हम लोग सब कलर करते हैं, मगर दो चार दिन में ही सेल हो जाता है, क्योंकि हमारे पास विडो में देखिए रेड, ग्रीन, पर्पल, आपका ब्लू, व्हाइट, येलो, ब्लैक सब कलर है। प्लस ज्यादा से ज्यादा वैरायटी का लाइनर भी है, जैसे पर्पल लाइनर है, रेड लाइनर है, ग्रीन लाइनर है, बहुत सारा वैरायटी। करीबन आपको तो नौ दस वैरायटी ही बोल दिया मैंने आप लोगों को। मगर लाइनर ऐसे मतलब दुकानदार लोग भी मेरा वीडियो देखते हैं तो उन लोगों के लिए बोल रहा हूँ लाइनर ऑर्डर मत करना ऐसे, क्योंकि लाइनर मिक्सिंग में भेजते हैं हम लोग, उतना ज्यादा क्वांटिटी में लाइनर नहीं है, मगर सभी वैरायटी मिक्सिंग में है। अच्छा अभी देखिए विडो में हवा ज्यादा लगाया जा रहा है, क्योंकि एक एक टैंक में करीबन 600-700 पीस करके है, तो हवा ज्यादा लगाया जा रहा है। मगर ऐसा नहीं है कि वो विडो के ऊपर लगाया जा रहा है। टैंक करीबन छह फीट का है। कोई कोई दुकानदार ऐसे गलती करता है, मानिए कि दो फीट के Aquarium में भी ये करीबन 200 से 250 पीस रह जाएगा, मगर दो फीट के Aquarium में वो हवा चलाएगा तो हवा मछली के ऊपर जाके गिरेगा, तो मछली को मुंह में फंगस लगने का चांसेस रहते हैं। अभी वीडियो कैसा लग रहा है बोलिए, कमेंट करके जल्दी बोलिए मुझे, कमेंट मुझे सबका चाहिए। वीडियो कैसा लग रहा है, देखिए सभी कलर है। तो जो मैं बोल रहा था वीडियो को हवा चलाइए, ज्यादा क्वांटिटी में ही उसको हवा लगता है, मगर ये भी देखना पड़ेगा कि उसका ऊपर ना हवा चढ़े। आपको ऑक्सीजन जितना लगता है उससे ज्यादा ऑक्सीजन देंगे तो क्या होगा, वैसे ही हो जाता है। दो फीट के Aquarium में बहुत जोर से वो लोग हवा चला देता है तो मछली को जाके वो हवा लगता है, मछली को प्रॉब्लम होता है। थोड़ा स्पेस चाहिए मछलियों को रखने के लिए।
तो दोस्तों सभी जो बच्चा है सब इस टैंक में छोड़ दिया गया है। टैंक का कलर आप लोगों को बोला था कि पूरा ग्रीनिश हो गया है। अभी बहुत सुबह है, सुबह के करीबन अभी शायद सात बज गया होगा, मगर बहुत सुबह से उठा रहे हैं हम लोग, तो इसलिए पानी का कलर चेंज है। नहीं तो अगर दिन का लाइट टाइम में होता तो आप लोगों को जब धूप पूरा हो जाता तो आप लोगों को पता चलता कितना ग्रीनिश हो गया है इस टैंक का पानी। तो अभी सब मछली छोड़ दिया गया है। एक चीज आप लोगों को बताना मैं भूल गया, दिन में पीएच बड़े टैंक में या पॉन्ड में बोलिए हर वक्त इधर उधर होता रहता है। रात को अलग पीएच रहता है, दिन में अलग पीएच रहता है, धूप के टाइम अलग पीएच रहता है, ऑक्सीजन लेवल भी रात दिन अलग अलग होता है। तो जो जो मछली छोड़ा गया है, कैसे छोड़ा गया है, सब आप लोगों को दिखा दिया है। और कुछ नहीं, क्या क्या खाना देंगे इसमें वो भी आप लोगों को दिखाएंगे। बड़ा होता जाएगा, अपडेट भी आप लोगों को मिलता जाएगा। वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ये मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। ऐसा वीडियो और भी चाहिए, और भी बहुत सारा पॉइंट भरा जाएगा आगे भी। ऑलमोस्ट सब सेम टू सेम के जैसे ही हो लग रहा है आप लोगों को, मगर कोई ना कोई तो इन्फॉर्मेशन मैं दे ही रहा हूँ हर वीडियो में। बाकी वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक का बटन तो है ही। आज के लिए वीडियो बस इतना ही, फिर मिलेंगे कोई दूसरे वीडियो लेके, तब तक के लिए धन्यवाद।